चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। आइए आज के पंचांग से शुरुआत करते हैं। आज 31 अक्टूबर 2024 दिन गुरुवार है और यह कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि है, जो दोपहर एक बजकर पांच मिनट तक रहेगी। इसके बाद अमावस्या तिथि शुरू होगी। हस्त नक्षत्र रात नौ बजकर चार मिनट तक रहेगा। इसके बाद चित्रा नक्षत्र की शुरुआत होगी। आज का राहु काल, जो दिन का सबसे अशुभ समय माना जाता है, दोपहर बारह बजकर दस मिनट से एक बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। आज कोई अभिजीत मुहूर्त नहीं है। चंद्रमा आज कन्या राशि में संचार करेगा, जबकि सूर्य तुला राशि में स्थित रहेगा। 31 अक्टूबर 2024 दिन गुरुवार। आप अपने आसपास के लोगों से अच्छी मदद और पहचान की उम्मीद कर सकते हैं। आप मजबूत आधार और आशावाद से भरे हुए हैं और नई परियोजनाओं के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। फिर भी आपके पास अच्छी परियोजनाओं को पहचानने की क्षमता बनी हुई है, जिससे आप केवल उन्हीं में निवेश करेंगे जो भविष्य में काफी लाभदायक साबित होंगी। इस समय आपको दुष्टों से मिलने जुलने की आवश्यकता है। अपने साथी या किसी खास व्यक्ति के साथ समय बिताएं। धन खर्च करते समय सतर्क और समझदार रहें। आगे बढ़ने, विवेक से काम करने और संपर्क स्थापित करने के लिए यह समय अनुकूल है। नए प्रयासों के लिए आज का दिन सबसे अच्छा है। यह दौर बेहद समृद्ध और लाभदायक है, क्योंकि आप इसमें नए आयाम खोज सकते हैं। ध्यान रखें कि आपकी ऊर्जा सही दिशा में लगे, यह संभव है। यह संभव नहीं है कि केवल एक शब्द का अंतर हो और यही शब्द आपके जीवन की दिशा को निर्धारित करे। आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहेगा। सरकारी योजनाओं का आपको पूरा लाभ मिलेगा और परिवार में किसी शुभ और मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है। आपको अपनी पढ़ाई पर पूरा ध्यान देने की आवश्यकता है। जो जातक नौकरी को लेकर परेशान हैं, उन्हें आज कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। अपने कामों को कल पर टालने की कोशिश न करें। घर में कुछ बदलाव कर सकते हैं और अपने साथी के साथ आप कहीं बाहर भी जा सकते हैं। आज आपको खरीदारी करने का मौका मिल सकता है। आप धर्म और कर्म के कामों में रुचि लेंगे और अपनी रचनात्मक क्षमता का उपयोग जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में करेंगे। आपको आज बिजनेस में अच्छी कमाई होने की संभावना है। वाहन सुख का योग भी आज बनता दिख रहा है और जो लोग वाहन खरीदने की इच्छा रखते हैं, उनकी चाहत आज पूरी हो सकती है।
शेयर मार्केट में सावधानी से निवेश करें। वहीं धातु में निवेश करना फायदेमंद हो सकता है। आज आपको लंबे समय से रुका हुआ पैसा भी मिल सकता है। संबंधों के बीच चल रहे गिले शिकवे दूर होंगे। किसी शुभ चिंता का आशीर्वाद और शुभ कामनाएं आपके लिए वरदान साबित होंगी और आपके व्यक्तित्व में भी निखार आएगा। आप खरीदारी के लिए जा सकते हैं और मार्केट में आपकी योजना के अनुसार काम पूरे होंगे। हालांकि अचानक आए बदलाव के लिए खुद को तैयार रखना होगा। काम से संबंधित रुकावटों के कारण तनाव बढ़ सकता है, इसलिए किसी भी व्यक्ति से उधार लेने से बचना बेहतर होगा। जिन लोगों के साथ आप करीब महसूस करते हैं उनके साथ संबंध न बिगाड़ें। काम से संबंधित नए अवसर या चुनौतियां मिल सकती हैं, लेकिन इन अवसरों से कम समय में बड़ा लाभ प्राप्त हो सकता है। आपके निर्णय को परिवार की अनुमति मिल सकती है, जिससे जल्द ही आपके सहनाई भी बच सकती है। यह समय लाभदायक है। यह समय संतान को सफलता दिलाने वाला है। आय कम रहने के बावजूद आपको परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। नई जगह पर काम करने का अवसर मिल सकता है और जीवन में प्रमोशन के साथ स्थानांतरण के योग्य बन रहे हैं। हर कार्य में सफलता प्राप्त होगी, लेकिन प्रेम प्रस्ताव नकारात्मक रह सकता है। व्यक्तिगत या परिवार से संबंधित कुछ कठिन फैसले लेने पड़ सकते हैं, इसलिए भावनाओं के बजाय व्यवहारिक दृष्टिकोण अपनाना जरूरी है। वक्त के अनुसार अपने स्वभाव में बदलाव लाना भी आवश्यक है। यदि आपने किसी के साथ कोई वादा किया है तो उसे पूरा करना चाहिए। बात करते हैं लव लाइफ की। घरेलू मामलों में कुछ न कुछ मन मुटाव रह सकता है। किसी विपरीत लिंगी मित्र के प्रति आकर्षण भी हो सकता है, जो प्रेम संबंधों में बदल सकता है। आप भावनाओं और प्रेम से परिपूर्ण हैं और अपने साथी के साथ एक गहरा संबंध अनुभव कर रहे हैं। आप दोनों एक दूसरे के साथ का आनंद लेंगे। आज का दिन एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करने का है। हर रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए उसे कुछ समय देना पड़ता है ताकि वह सही तरीके से फले फूले। ऐसा न करने पर वह बहुत जल्दी खत्म हो सकता है। अपने मित्रों और परिवार से मिलें, क्योंकि उन्हें आपकी जरूरत है। अपने साथी की जुदाई का भय आपको मानसिक समस्याएं दे रहा है। ऐसे में खुलकर अपने साथी से इस बारे में बात करें। किसी का खराब स्वास्थ्य आपको अस्पताल या पुनर्वास केंद्रों तक ले जा सकता है। आप अपने खूबसूरत रिश्ते को लेकर बेहद उत्साहित हैं और आपके साथी के साथ मीठी नोक झोंक हो सकती है, किंतु याद रखें, इसी के बाद आपका रिश्ता पूरा होगा। थोड़े से अतिरिक्त प्रयास और आपके ख्याल हकीकत में बदल जाएंगे। जीवन को महकाने के लिए सिर्फ फूलों की जरूरत नहीं होती, किसी खास के साथ होने से ही जीवन महकने लगता है।
करियर की बात करें तो आज किसी कीमती चीज की खरीद या दीर्घकालीन निवेश से बचें, क्योंकि यह नुकसान का कारण बन सकता है। अपने काम या व्यक्तित्व में परिवर्तन करके आप आय के अतिरिक्त मार्गों को खोल सकते हैं। याद रखें, रिश्तों और व्यापार में कुछ चीजों को रहस्य में बनाए रखना ही उचित होता है। जीवन का यह चरण काफी समृद्ध है और आप नए आयामों के बारे में जान रहे हैं। आज आपकी ऊर्जा का स्तर भी अधिक है और आप इसका प्रयोग सही दिशा और उद्देश्य के लिए कर रहे हैं। अपने हर प्रयास का मूल्यांकन करें, क्योंकि लोगों से जुड़ना बहुत जरूरी है। इसलिए अपने संपर्कों का लाभ उठाएं। शोध विद्यार्थियों को आज शुभ संदेश मिल सकता है और जो विद्यार्थी आज प्रतियोगिता परीक्षा में भाग ले रहे हैं वे भी अपनी आशा से बेहतर प्रदर्शन करेंगे। हालांकि समय के अनुसार निर्णय लेना और काम करना काफी महत्वपूर्ण होगा। इन घटनाओं से आपको जो अवसर मिल रहे हैं उनका सही इस्तेमाल करें। आपको शीघ्र ही इन अवसरों का उपयोग करना होगा, अन्यथा ये हाथ से निकल सकते हैं। आपको अपने कार्य क्षेत्र या करियर की सुरक्षा के लिए एक कठोर और कठिन निर्णय लेना पड़ सकता है। बिजनेस में अपनी मौजूदगी बनाए रखें और सारे फैसले खुद लेने की कोशिश करें। किसी प्रभावशाली व्यक्ति से व्यवसाय संबंधी कुछ बेहतरीन जानकारियां मिल सकती हैं। हालांकि कमीशन के कामों में नुकसान होने की स्थिति बन रही है, इसलिए सावधानी बरतें। ऑफिस में सहकर्मियों के साथ समंजन बना रहेगा। सेहत की बात करें तो आपको वायरल और गला खराब होने जैसी दिक्कतें हो सकती हैं। व्यवस्थित दिनचर्या और सही खान-पान रखने से आप जल्दी ही स्वस्थ हो जाएंगे। आप एक नीरस और रूटीन जीवन शैली के आदी हो चुके हैं और इस प्रक्रिया का बुरा असर आपके शरीर पर देखा जा सकता है। अब भी समय है, आपको जल्दी ही अपनी पहले वाली ताकत और स्टेमिना हासिल करने के लिए एक्सरसाइज शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि आपको जल्द ही किसी शारीरिक मेहनत वाले काम के लिए बुलाया जा सकता है। अपने तनाव को दूर करना भी महत्वपूर्ण है, चाहे आप इसे न जानते हों, लेकिन आपका अस्वास्थ्यकर खाना ही इस तनाव का कारण है। आज आपके राशि के अनुसार व्यक्तिगत वित्त में निवेश करना फायदेमंद रहेगा और क्रिप्टोकरेंसी में किसी नए निवेश का निर्णय लेना भी शुभ हो सकता है। आज स्टॉक मार्केट के विश्लेषण में समय देना आपके लिए लाभकारी साबित हो सकता है। साथ ही डिजिटल मार्केटिंग रणनीतियों में कुछ नया सीखने और अपनाने का भी यह सही समय है। यदि आप एफिलिएट मार्केटिंग में हाथ आजमाना चाहते हैं तो आज आपके सितारे अनुकूल हैं और इंश्योरेंस से जुड़े महत्वपूर्ण निर्णय लेने के लिए भी यह उचित समय है। रियल एस्टेट निवेश के क्षेत्र में नई शुरुआत के संकेत हैं और यदि आप ड्रॉप शिपिंग व्यवसाय में कदम रखना चाहते हैं तो यह आपके लिए शुभ रहेगा।
ऑनलाइन व्यवसाय में नए विचारों को अपनाने से आज आपको सकारात्मक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। इसके अतिरिक्त ई कॉमर्स ट्यूटोरियल्स पर ध्यान केंद्रित करना भी फायदेमंद रहेगा। आज क्रेडिट सुधार से संबंधित कदम उठाना आपको वित्तीय मजबूती प्रदान कर सकता है और छोटे व्यवसाय से जुड़ी किसी सलाह को मानना भी लाभकारी साबित हो सकता है। आपकी राशि के अनुसार कानूनी सलाह लेने के लिए आज का दिन उपयुक्त है और करियर विकास में भी नए अवसर मिलने के संकेत हैं। सॉफ्टवेयर रिव्यू देखने या समझने से आज आपके ज्ञान में वृद्धि होगी और ट्रेडिंग रणनीतियों को अपनाने के लिए भी यह दिन सकारात्मक है। आज लग्जरी लाइफस्टाइल से संबंधित निर्णय लेने का भी सही समय है। साथ ही तकनीकी रिव्यूज को ध्यान में रखना आपको भविष्य में लाभ पहुंचा सकता है। स्वास्थ्य बीमा के बारे में विचार करना आज शुभ रहेगा और अंत में रिटायरमेंट योजना बनाने के संबंध में आज आपकी राशि के अनुसार यह भी फायदेमंद साबित हो सकता है। आज का उपाय माता लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा करना है। चावल, कमल का फूल, गुलाब की माला, हल्दी, कुमकुम और मिठाई अर्पित करें। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।